भाइयों और बहनों, स्पष्ट नीति और बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर के दम पर ही फाइव ट्रिलियन डॉलर Economy के लक्ष्य को हम हासिल करके रहेंगे। जाहिर है कुछ लोगों को ये लक्ष्य जरा कठिन लगता है, उनको ये इसलिए लगता है क्योंकि वो इसको आंकड़ों की नजर से देखते हैं। हम इसलिए आश्वस्त हैं क्योंकि हमने अपने ट्रैक रिकॉर्ड और अपने युवा साथियों के सामर्थ्य पर मुझे सबसे ज्यादा भरोसा है। मैं आज आपको जरा हिसाब देना चाहता हूं। साथियों, साल 2007 में, 2007 याद रखिए, 2007 में हमारे देश ने फर्स्ट ट्रिलियन के पड़ाव तक पहुंचने में हमें 60 साल लगे। 60 साल चलते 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 फर्स्ट ट्रिलियन हम 2007, इसके बाद अगला ट्रिलियन जोड़ने में हमें करीब 8 साल लगे। लेकिन इसके बाद पिछली सरकार के सिर्फ 4 साल में करीब करीब एक और ट्रिलियन हमने अपनी अर्थव्यवस्था में जोड़ दिया। इसी ट्रैक रिकॉर्ड से हमारे हौसले भी बुलंद हैं और हमारा लक्ष्य भी ऊंचा है। और हमारे लिए 5 ट्रिलियन डॉलर सिर्फ एक आंकड़ा नहीं है, बल्कि 130 करोड़ भारतीयों के सपनों के साथ जुड़ा हुआ हमारा संकल्प है। जितनी बड़ी अर्थव्यवस्था होगी उतनी तेजी से हम गरीबी को मिटा पाएंगे, गरीबी को हरा पाएंगे। जितनी बड़ी अर्थव्यवस्था होगी उतनी ही तेजी से मध्यम वर्ग का जीवन स्तर ऊपर उठ पाएंगे। जितनी बड़ी अर्थव्यवस्था होगी उतनी ही तेजी से युवाओं की आकांक्षाओं को हम पूरा कर पाएंगे। भाइयों और बहनों, जिन लोगों में निराशा फैली हुई है, ये तो हो ही नहीं सकता, ये modi क्या कह रहा है, उनको पता होना चाहिए modi है।
हम मक्खन पे लकीर करने वालों में से नहीं है, हम पत्थर पे लकीर करने वालों में से हैं।